Welcome to Sarika kitchen recipe. आज मैं बनाने जा रही हूँ चावल और दाल से बहुत टेस्टी नाश्ता की recipe. तो इस नाश्ता को बनाने के लिए हमें चाहिए चावल और दाल। तो मैं ले ली हूँ अरवा चावल और चना की दाल। चावल एक कटोरी लिए हैं तो उससे आधा दाल लेंगे, तो आधा कटोरी दाल ले लिए हैं एक कटोरी चावल में। और इन सबको हमें भिगो देना है। तो पहले इसे धो लेंगे चावल और दाल को अच्छी तरह से। तो chawal daal अच्छी तरह से धो लिए हैं। अब इसे पाँच छः घंटा के लिए भिगो देंगे। तो chawal daal अच्छी तरह से फूल गया है। तो इसे हमें पीस लेना है। तो सबसे पहले इसे धो लिए हैं, धोकर इसे पीस लेंगे। तो मिक्सी में इसे पीस ले रहे हैं। अब इसमें डालना है दही। इसमें चार पाँच चम्मच दही डालेंगे और दही डालकर इसे पीस लेंगे। अगर इसमें थोड़ा पानी लगेगा तो पानी डाल दें। इसी तरह से सारे चावल और दाल पीस ले। अब इसमें डाल देंगे स्वादानुसार नमक, एक चम्मच खड़ा जीरा, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो चलिए सब्जियाँ तैयार कर लेते हैं। तो ले लिए हैं हरी मिर्च, चार पांच हरी मिर्च ले लिए हैं और स्वीट कॉर्न, एक प्याज, गाजर ले लिए हैं और शिमला मिर्च और धनिया पत्ता। इन सबको फाइन चॉप कर लिए हैं। स्वीट कॉर्न को चॉप नहीं करना है। अब सारे सब्जियां को एक बर्तन में डाल देना है। सब्जियां डालकर मिक्स कर लेना है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सारी सब्जियां डाल दिए हैं, इसे अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो सब्जियां अब मिक्स हो गया है। तो चलिए इसके साथ खाने के लिए चटनी बना लेते हैं। तो आम का चटनी, तो आम और पुदीने की चटनी बना लेते हैं। आम को छील करके कट कर लेना है।
और इसमें चार पांच हरी मिर्च डाल देना है, क्योंकि खट्टा है तो थोड़ा तीखा चाहिए। चार पांच लहसुन की कलियां और नमक, नमक थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा। और एक चम्मच चीनी डालेंगे, जिससे खट्टा मीठा चटनी बहुत टेस्टी बनेगा। और पुदीना डालकर इसे पीस लेना है। तो चटनी को एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो चटनी में थोड़ा सा सरसों तेल डालना है। सरसों तेल डालने से चटनी बहुत टेस्टी बनता है। तो देखिए बहुत अच्छा चटनी बनकर तैयार है। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए तवा। तो मैं ले ली हूँ नॉन स्टिक तवा, आप नॉर्मल लोहा का तवा में बना सकते हैं। तवा में दो से तीन चम्मच तेल डाल दें, ज़्यादा तेल नहीं डालना है। और इसमें एक एक चम्मच डाल दें। तो ये नॉन स्टिक तवा है तो बड़ा है, तो इसमें मैं चार जगह डाल दे रही हूँ। एक बार में चार चार नाश्ता बन जाएगा। अब इसके ऊपर जो सब्जियां मिक्स करके रखे थे उसे डाल देना है। इस तरह से नाश्ता बनाएंगे तो ये बहुत हेल्दी भी होगा और टेस्टी भी होगा। तो जितने भी नाश्ता बनाए हैं सब में सब्जियां इस तरह से फैला दें। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार होता है। एक बार ट्राई ज़रूर करें इस तरह से, बहुत ही पसंद आएगा। अब जो साइड साइड में फैल गया था उसे भी समेट ले रहे हैं और इसी के ऊपर डाल दे रहे हैं। इसे मीडियम फ्लेम में कुक करें। बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है नाश्ता, एक से दो मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए एक तरफ कुक हो गया है तो इसे पलट ले रहे हैं। देखिए अच्छी तरह से कुक हो गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो सारे नाश्ता को पलट ले रहे हैं। इस हेल्दी नाश्ता को बच्चों को स्कूल टिफ़िन में दे सकते हैं और बच्चे बहुत खुशी-खुशी खाएंगे और हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो दूसरी तरफ भी पक गया है, लगभग एक मिनट दूसरे तरफ भी इसे कुक कर लिए हैं। इसे मीडियम फ्लेम में पकाना है, ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं पकाना है। बहुत जल्दी बन जाता है।
तो ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेना है। इसे मैं एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। आपको ये नाश्ता की recipe कैसी लगी कमेंट करके बताएँ। अच्छी लगी हो तो Like करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस नाश्ता को चटनी के बिना भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है।